दोस्तों नमस्कार, मैं हूं जय और आप देख रहे हैं jays the news. Sharad Pawar की पार्टी एनसीपी कोटे से मंत्री nawab malik को लेकर एक बहुत ही बड़ी अपडेट आ रही है। जैसा कि आप सबको पता है, पिछले कुछ टाइम से nawab malik कुछ न कुछ अलग-अलग तरीके के स्टेटमेंट दे ही रहे हैं, किसी न किसी के खिलाफ में कोई न कोई एलिगेशन लगा रहे हैं। कभी जो है वो अपने ट्विटर अकाउंट का माध्यम, अ, ट्विटर अकाउंट के माध्यम से अलग-अलग लोगों के ऊपर आरोप लगाते हैं या कोई स्टेटमेंट देते हैं, तो कभी जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अलग-अलग तरीके के एलिगेशन लगाते हैं। अब इन्हीं सब चीज़ों के बीच में आज उनके द्वारा फिर से एक ट्वीट किया गया, जहां पर उनके द्वारा बोला गया, अ, बोला गया कि जर्नलिस्ट जो हैं वो पूरे इंडिया में अलग-अलग तरीके से गिरफ्तार किए जा रहे हैं। अगर वो किसी बात के लिए, सच्चाई के लिए उठते हैं, सवाल उठाते हैं, सवाल पूछते हैं तो उनको गिरफ्तार किया जा रहा है। ये पहले जो है केरला में हुआ, फिर उत्तर प्रदेश में हुआ और अब जो है त्रिपुरा में हो रहा है। इनके द्वारा ये क्वेश्चन उठाया गया। साथ में इनके द्वारा बोला गया कि ये जो है हमारे डेमोक्रेसी के लिए खतरा है, इसके लिए इसके अगेंस्ट में आप बोलना शुरू करिए। इनके द्वारा सीधा-सीधा बोला गया है कि जर्नलिस्ट के ऊपर जो कार्रवाई की जा रही है, जो गिरफ्तारी की जा रही है, उसके खिलाफ में आप खड़े हो और उसके खिलाफ में बोलना शुरू करो, नहीं तो ये जो है हमारे डेमोक्रेसी के लिए बहुत बड़ा खतरा है। जिसके बाद काफ़ी ज़्यादा बवाल मचा हुआ है। लेकिन यहाँ पर एक क्वेश्चन और उठता है, आज ये जो जर्नलिस्ट को सपोर्ट कर रहे हैं, एक तरीके से हम मान सकते हैं सही भी है, क्योंकि पिछले काफ़ी टाइम से ऐसी हो रही है, लेकिन ये उस बात को क्यों भूल जाते हैं जब अर्नब गोस्वामी के ऊपर कार्रवाई की गई थी। क्या अर्नब गोस्वामी जर्नलिस्ट के लिस्ट में नहीं आते? अर्नब गोस्वामी को भी कुछ टाइम महारा-, कुछ टाइम पहले महाराष्ट्र गवर्नमेंट द्वारा गिरफ्तार किया गया था और किस तरह से गिरफ्तार किया गया था उसके बारे में आप सबको पता है, और उस टाइम काफ़ी ज़्यादा बवाल उस टाइम भी मचा हुआ था। लेकिन अब जो है इनके द्वारा जर्नलिस्ट को सपोर्ट किया जा रहा है और अपने आप को अच्छा दिखाने के लिए इनके द्वारा बोला जा रहा है कि पूरे कंट्री में अलग-अलग तरीके से जर्नलिस्ट को गिरफ्तार किया जा रहा है। तो पूरे कंट्री में अगर गिरफ्तार की जा रही है तो महाराष्ट्र की भी बात करनी चाहिए, जैसा कि इन्होंने नहीं किया है। बाय the way, इस पर भी सवाल उठ रहे हैं, आपका क्या ओपिनियन है इस पर? आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और साथ में ही अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें।